POCO F5 users के लिए गाइस बहुत बड़ी गुड न्यूज़, क्योंकि फाइनली उनके लिए भी नया HyperOS का अपडेट रोल आउट कर दिया गया है। यहाँ पे आप सभी को पता है गाइस कि डेढ़ महीने से तो आपके अपडेट्स के बारे में बात ही नहीं की जा रही थी। फाइनली गाइस आपके लिए एक नया अपडेट रोल आउट किया जा रहा है जो कि अभी अर्ली स्टेज पे पायलट टेस्टर्स के लिए रोल आउट किया गया है। और इसकी कुछ स्पेसिफिक डिटेल्स गाइस मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ कि चेंज लॉग में क्या आया है, स्पेशल क्या है, वर्जन कौन सा है, साइज कौन सा है, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। बट अगर आप लोग चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो यार, आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करो। इससे क्या होता है गाइस, मुझे मोटिवेशन मिलता है फ्यूचर में आपके लिए और ऐसी वीडियोस ला सकूं जिससे आप लोग एक सेफ अपडेट को ही अपडेट करो और आपके फ़ोन में बग्स ना आए, आपके फ़ोन को क्रैश ना करे। तो बड़ी छोटी सी कीमत है, तो आपसे रिक्वेस्ट है गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे कर देना। तो यहाँ पे गाइस अराउंड डेढ़ महीने के बाद POCO F5 के लिए रोल आउट किया गया उनका HyperOS का 1.0.9.0 का अपडेट, जो कि ऑफिशियल इंडियन स्टेबल अपडेट है। इसका जो साइज़ है वो एग्जैक्ट तीन सौ बासठ एम बी का है। अब जो साइज़ है वो आपको काफ़ी बड़ा देखने को मिल रहा है। तो सिर्फ सिक्योरिटी पैच तो नहीं होगा, बट उससे पहले सिक्योरिटी पैच के बारे में बात कर ही लेते हैं। तो इसमें आपको देखने को मिला है गाइस जून का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच। काफ़ी अच्छी बात है। रिसेंट टाइम पे जो भी अपडेट रोल आउट हो रहे हैं ना, वो सारे के सारे जून के सिक्योरिटी पैच के साथ हो रहे हैं। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी। और Xiaomi तो इस बार क्लेम भी कर रहा है कि हम हर मंथ अपडेट देने की कोशिश करेंगे, बहुत बड़ी बात है। और उसको काफ़ी हद तक कुछ डिवाइसेस के लिए फॉलो भी कर रहा है। तो अभी गाइस POCO F5 users को गाइस गेमिंग में इशू आ रहे थे, फिक्स हो गए। बैटरी में इशू आ रहे थे, वो भी फिक्स हो चुके हैं, क्योंकि इसकी एक दिन की टेस्टिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं आपको क्लियर कर दूं गाइस, जिनको भी अपडेट अभी तक देखने को नहीं मिला है वो इसलिए क्योंकि ये सिर्फ पायलट टेस्टर्स के लिए रोल आउट किया गया है टेस्टिंग बेस पे। इसकी टेस्टिंग कंप्लीट हो चुकी है। चार मैंने यूजर्स का रिव्यू भी लिया है, उनका भी ओपिनियन सेम है। उनकी जो गेमिंग है गाइस ओवरऑल पहले से ज़्यादा स्मूथ हो चुकी है, हीटिंग के इशू खत्म हो चुके हैं, बहुत बड़ी बात है। उसी के साथ इसमें टेक्निकली बग फिक्सेस का ही अपडेट आया है जून के सिक्योरिटी पैच के साथ, जो कि ऑब्वियसली था। आजकल आप सभी को पता है गाइस कि Xiaomi phone में बग्स आना ज़्यादा शुरू हो चुके हैं, तो उसको फिक्स करने के लिए इसको रोल आउट किया गया और बहुत जल्दी अपडेट आया है बग्स के हिसाब से, क्योंकि बग आइडेंटिफाई हुए थे अराउंड पंद्रह दिन पहले, तो उस हिसाब से यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन काफ़ी अच्छी है। अब आप बोलोगे आपको कैसे पता, मैं आपको बता दूंगा इसकी ऑफिशियल बग रिपोर्ट जो कि मैं अपनी एम आई न्यूज़ में कवर करता हूँ, उसमें मैंने स्पेसिफिक मेंशन भी किया था कि इस डिवाइस में यहाँ पे ये इशू देखने को मिल रहा है, उसको फिक्स करने के लिए अपडेट भी रोल आउट किया जाएगा, तो ये वही अपडेट है। उसके बाद बात कर लेते हैं कि इसको पब्लिक रिलीज कब किया जाएगा। तो बहुत सिंपल पैटर्न होता है गाइस, अर्ली स्टेज में रोल आउट किया गया है, फिर इसको पार्शियल रिलीज किया जाएगा और फिर पब्लिक रिलीज। अब आप लोगों ने क्या करना है, अपनी सेटिंग में जाके, अपडेट सेटिंग में जाके इसको ऑटो अपडेट्स पे लगा देना है कि जब भी अपडेट आए आप लोग इजी डाउनलोड कर लो। आप लोग सोचोगे कि इससे कोई दिक्कत तो नहीं आएगी, मैं क्लियर कर दूं कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि अपडेट सेव है, इसकी टेस्टिंग कंप्लीट हो चुकी है। तो ओवरऑल आपको ऐसा कोई बड़ी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी, जिसकी वजह से गाइस ये जो अपडेट है वो काफ़ी हद तक सिक्योर हो जाता है और काफ़ी रेडी टू गो है। तो जैसे ही अपडेट आए इसको सिंपली डाउनलोड कर लो। अब इसके जो ऑफिशियल लिंक्स है गाइस वो आपको मिल जाएंगे telegram चैनल पे। At the time OTA links available है सिर्फ पायलट टेस्टर्स के लिए।
अब तीन से चार दिन बाद जब इसको रोल आउट किया जाएगा पब्लिक बेस पे तो इसके पब्लिक ओटी लिंक्स भी अवेलेबल हो जाएंगे। जिन यूजर्स को बिल्कुल नहीं पता कि हमारा telegram चैनल कौन सा है, tech Stoker नाम से ही है। सिंपली आप लोगों ने telegram पे जाना है, tech Stoker सर्च करना है, आपको हमारा ही telegram चैनल देखने को मिलेगा, जिसको आप लोग सिंपली ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे और भी POCO F5 यूजर्स हैं, आप उनके साथ भी डिस्कशन कर सकते हो। वहाँ पे आपको अपडेट्स के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन भी देखने को मिलती रहती है। तो एज सच आप लोग सिंपली जाके ट्राई कर सकते हो। बाकी एक से दो वीक के अंदर गाइस इसको फुल्ली पब्लिक रिलीज कर दिया जाएगा और आपके फोन में भी गाइस जो गेमिंग स्पीड है वो इंक्रीज हो जाएगी। और अगर आप लोग इसका डिटेल रिव्यू चाहते हो गाइस फुल गेमिंग टेस्टिंग के साथ, तो इस वीडियो पे कम से कम एक हज़ार लाइक्स आपको करने पड़ेंगे। मैं आपके लिए इसका जो गेमिंग टेस्ट है, रिव्यू है, वो ज़रूर लेके आऊँगा। बाकी गाइस आपको कैसा लगा ये अपडेट कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। आपको अपडेट मिला है कि नहीं ये भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो कॉन्ग्रेचुलेशन, फाइनली आपके लिए एक नया अपडेट रोल आउट हो चुका है।